मुरली की तान बज रही हो।
मुरली की तान उठ जाग रे इंसान, मिल जाएंगे भगवान तेरे द्वार पे पुकारता हो। मुरली की तान बज रही हो।
ओम शांति। आज प्यारे बाप दादा के अव्यक्त मधुर महावाक्य हैं 23 जुलाई 2023 और रिवाइज डेट है 16 मार्च 1995। आज की मुरली के सार में बाबा ने सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा की निशानी बताई कि जो आत्मा बाबा के दिए हुए वर्षे और खजाने को अपना बनाती है वह सदा नशे और खुशी में रहती है। सदा अमृत वेले से लेकर रात तक प्राप्तियों के नशे का अनुभव करेंगी, जिस कारण वह सदा संतुष्ट रहेंगी। उनका चेहरा सदा प्रसन्न चित्त दिखाई देगा और प्रसन्न चित्त अर्थात सदा सर्व प्रश्नों से पार प्रसन्न चित्त। और कहा जिसका प्रसन्न चित्त होता है उसका मन और बुद्धि निर्मल और निर्माण होता है। और सदा सहज, संतुष्ट और प्रसन्न रहने की विधि बताई कि सदा अपने सामने जो ब्राह्मण जीवन में प्राप्तियां हुई हैं, जो विशेष अनुभव हुए हैं, सदैव उसकी अनुभूति में रहेंगे, क्योंकि ज्ञान की पॉइंट्स भूल जाती हैं लेकिन अनुभव की हुई प्राप्ति कभी नहीं भूलती। और बाबा ने ब्राह्मण जीवन का सर्वोच्च नाम, मान, शान स्मृति में दिलाया और उसको विस्तार से स्पष्ट किया। तो सुनते हैं बाबा के इन अनमोल मधुर महावाक्यों को विस्तार से। आज की मुरली का हेडिंग है सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा की निशानी, संतुष्टता और प्रसन्नता। बाप दादा कहे, आज सर्व प्राप्तियां कराने वाले बाप दादा अपने चारों ओर के प्राप्ति संपन्न बच्चों को देख रहे हैं। सर्व प्राप्तियों के दाता संपन्न और संपूर्ण बाप के बच्चे हैं। तो हर एक बच्चे को बाप ने सर्व प्राप्तियों का वर्षा दिया है। ऐसे नहीं किसी को 10 दिया हो, किसी को 20 दिया हो, सभी बच्चों को सर्व प्राप्तियों का अधिकार दिया है। सभी बच्चे फुल वर्षे के अधिकारी हैं। तो बाप दादा देख रहे हैं कि हर एक अधिकारी बच्चों ने अपने में प्राप्तियों का अधिकार कितना प्राप्त किया है। बाप ने सर्व दिया है। बाप को सर्वशक्तिमान व संपन्न सागर कहते हैं लेकिन बच्चों ने उन प्राप्तियों को कहाँ तक अपना बनाया है। बाप का दिया हुआ वर्षा जब अपना बना लेते हैं तो जितना अपना बनाते हैं उतना नशा और खुशी रहती है। मेरा खजाना है। बाबा कहते हैं वर्षे की प्राप्ति, खुशी और नशा तब रहता है जब वर्षे को अपना बना लेते हैं। जब तक वर्षे को अपना नहीं बनाया है तो वह नशा, वह खुशी नहीं रहती। दिया बाप ने, लेकिन अपने में धारण कर अपना बना लिया तो क्या देखा कि अपना बनाने में नंबरवार हो गए हैं। बाप ने नंबर नहीं बनाए हैं, लेकिन अपने अपने धारणा की यथाशक्ति ने नंबरवार बना दिया है। संपूर्ण अधिकार व सर्व प्राप्तियों से संपन्न आत्मा जो सदा अमृत वेले से रात तक प्राप्तियों के नशे व अनुभव में रहती है, उनकी निशानी क्या होगी? बाबा प्रश्न पूछ रहे हैं कि जो बच्चे अमृत वेले से रात तक प्राप्तियों के नशे में रहते हैं उनकी निशानी क्या होगी? प्राप्तियों की निशानी है संतुष्टता। वो सदा संतुष्ट मणि बन दूसरों को भी संतुष्टता की झलक का वाइब्रेशन फैलाते रहते हैं। उनका चेहरा सदा प्रसन्न चित्त दिखाई देगा। प्रसन्न चित्त अर्थात सर्व प्रश्न से न्यारा, कोई प्रश्न नहीं होगा, प्रसन्न होगा। क्यों, क्या, कैसे, यह सब समाप्त। तो ऐसे प्रसन्नचित्त बने हो। बाबा ने पहले प्रसन्नता की पहचान बताई, फिर बाबा प्रश्न पूछ रहे हैं कि ऐसे प्रसन्नचित्त बने हो कि अभी भी कभी-कभी कोई प्रश्न उठता कि ये क्या है, ये क्यों है, ये कैसे होगा, कब होगा। ये प्रश्न चाहे मन में चाहे दूसरों में उठता है। बाबा ने कितना गुह्य प्रश्न पूछा कि ये क्यों, क्या क्या प्रश्न कभी भी अपने में उठता है या दूसरों के प्रति तो नहीं उठता। प्रसन्न चित्त हो या प्रश्न चित्त हो, या कभी प्रश्न चित्त कभी प्रसन्न चित्त, क्या है? वैसे गायन है अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। ये किसका, किन ब्राह्मणों का गायन है? बाबा फिर प्रश्न पूछ रहे हैं कि अप्राप्त नहीं कोई वस्तु, यह किन ब्राह्मणों का गायन है? आपका है या दूसरे आने वाले हैं? आप ही हो। तो जब कोई अप्राप्ति होती है ना, अप्राप्ति असंतुष्टता का कारण है। अपना अनुभव देखो, कभी भी मन असंतुष्ट होता है तो कारण क्या होता है? कोई न कोई अप्राप्ति का अनुभव करते हो, तब असंतुष्टता होती है। गायन तो है अप्राप्त नहीं कोई वस्तु, ये अब का गायन है या विनाश के समय का? विनाश के समय संपन्न हो जाएंगे कि अभी होना है। जो समझते हैं कि हम सदा प्रसन्नचित रहते हैं, कभी भी किसी भी बात में, चाहे अपने संबंध में चाहे दूसरों के संबंध में भी प्रश्न नहीं उठता, संतुष्ट रहते हैं। ऐसी संतुष्ट आत्माएं कितनी होंगी?
बहुत हैं। बाबा के सामने बच्चों ने हाथ उठाया तो बाबा कहते हैं बहुत हैं। अच्छा, जो समझते हैं सदा प्रसन्न रहते हैं, चाहे माया कितना भी हिलाए लेकिन हम नहीं हिलते। माया को हिला देते हैं, माया नमस्कार करती है, हम अंगद हैं। माया हार जाती लेकिन हम विजयी हैं। जो ऐसे हैं वो हाथ उठाओ। सदा शब्द याद रखना, कभी-कभी वाले नहीं, बहुत थोड़े हैं, कोटों में कोई है, क्वेश्चन मार्क उठता है ना। बाबा कहते हैं सदा और कभी-कभी में क्वेश्चन उठता है ना। बाबा कहे क्वेश्चन मार्क डिक्शनरी से निकल जाए, हलचल भी ना हो। कंप्यूटर चलाते हो तो उसमें आता है ना, आपके बुद्धि रूपी कंप्यूटर में सदा फुल स्टॉप की मात्रा आए, क्वेश्चन मार्क आश्चर्य की मात्रा खत्म। इसको कहा जाता है सदा प्रसन्नचित। ऐसा प्रसन्नचित औरों का भी क्वेश्चन मार्क खत्म कर देते हैं। बाबा ने कितनी ऊंची स्थिति बताई कि ऐसी स्थिति बन जाए, इतने प्रसन्नचित आत्मा बन जाए कि हमारी स्थिति से सामने वाली आत्माओं के भी प्रश्न समाप्त हो जाए। नहीं तो स्वयं में अगर क्वेश्चन मार्क हैं तो कोई भी बात सुनेंगे, देखेंगे, कहेंगे हाँ ये तो होना नहीं चाहिए, लेकिन होता है, मैं भी समझती हूँ होना नहीं चाहिए, मिक्स हो जाएंगे, उसके प्रश्न को और अंडरलाइन कर देंगे। बाबा कहते हैं अगर आपकी स्थिति प्रसन्नचित वाली नहीं है, क्वेश्चन मार्क से न्यारी नहीं है, तो जब आपके सामने कोई प्रश्न लेकर आएगा तो आपकी प्रश्नचित स्थिति उसके प्रश्न को और भी बढ़ावा दे देंगी। बाबा कहते टेका तो दे दिया ना कि हाँ ये ठीक नहीं है, लेकिन होता है, तो प्रसन्नचित उसको नहीं किया, लेकिन और ही प्रश्न को बढ़ा लिया, एडिशन हो गई। वैसे एक का क्वेश्चन था, अभी दो का हो गया, तो दो से चार हो जाएगा। तो प्रसन्नचित वाइब्रेशन के बजाय प्रश्नचित का वाइब्रेशन जल्दी फैलता है। हाँ ऐसा है, साथ दे दिया, आश्चर्य की मात्रा आ गई ना, हाँ फुल स्टॉप तो नहीं हुआ ना। चाहे अपने प्रति भी ये मेरे से होना नहीं चाहिए, ये मेरे को मिलना चाहिए, ये दूसरे को नहीं होना चाहिए, तो ये चाहिए चाहिए प्रश्नचित बना देती हैं, प्रसन्नचित नहीं। तो सभी का क्वेश्चन क्या है? संतुष्ट प्रसन्नचित। जिसका प्रसन्नचित होता है उसके मन बुद्धि के व्यर्थ की गति फास्ट नहीं होंगी, सदा निर्मल निर्माण। निर्माण होने के कारण सभी को अपने प्रसन्न चित्त की छाया में शीतलता देंगे। कैसा भी आग समान जला हुआ बहुत गर्म दिमाग का हो लेकिन प्रसन्न चित्त के वाइब्रेशन की छाया में शीतल हो जाएगा। बाबा कहते कमजोरी क्या आती है, वैसे ठीक चलते हैं, अपनी रीति से अच्छे चलते हैं, लेकिन जब संबंध संपर्क में आते हो तो दूसरों की कमजोरी देखते सुनते वर्णन करते प्रभाव में आ जाते हो। फिर कहते हो कि इसने किया ना, इसलिए मेरे से भी हो गया, इसने कहा तभी मैंने कहा, उसने पचास बारी कहा, मैंने एक बारी कहा। फिर बाप के आगे भी बहुत मीठी मीठी बातें रखते हैं, कहते हैं बाबा आप समझो ना, इतना सहन कहाँ तक करेंगे, फिर भी पुरुषार्थी है ना, तो थोड़ा तो आएगा ना। बाप को भी समझाने लगते हैं। यहाँ जो निमित्त हैं उन्हों को बहुत कथाएं सुनाते हैं, ऐसा था ना, ऐसा था ना, ऐसा था ना, ऐसे ऐसे की माला जपते हैं। बाप दादा सदा ही इशारा देते हैं कि ऐसी बातें दो अक्षर में वर्णन करो, लंबा वर्णन नहीं करो। लेकिन ये व्यर्थ बातें बहुत चटपटी होती हैं, मज़ेदार लगती हैं। जैसे खाने में भी खट्टी मीठी चीज़ हो तो अच्छी लगेगी ना, और फीकी सादी हो तो कहेंगे ये तो खाते ही रहते हैं। तो व्यर्थ बातें, व्यर्थ चिंतन, सुनना, बोलना और करना, इसमें चलते चलते इंटरेस्ट बढ़ जाता है। फिर सोचते हैं मैं तो नहीं चाहती थी, लेकिन उसने सुनाया ना, तो मैंने कहा अच्छा उसको सुना ले, दिल खाली कर दे। बाबा कहे उसकी तो दिल खाली हुई और आपने दिल भर ली। वो थोड़ा थोड़ा दिल में भरते भरते फिर संस्कार बन जाते हैं, और जब संस्कार बन जाते हैं तो महसूस ही नहीं होगा कि ये रॉन्ग हैं। ये व्यर्थ संस्कार बुद्धि के निर्णय को ख़त्म कर देता है। इसलिए सबसे सहज सदा संतुष्ट रहने की विधि है, सदा अपने सामने कोई न कोई विशेष प्राप्ति को रखो, क्योंकि प्राप्ति भूलती नहीं है। बाबा ने व्यर्थ से मुक्त और सदा संतुष्ट रहने की विधि बताई कि अपने सामने स्मृति में विशेष कोई प्राप्ति की बात याद रखो व लिख कर रखो, तो उस प्राप्ति के सामने व्यर्थ टिक नहीं सकेगा। ज्ञान की पॉइंट्स भूल सकती हैं, लेकिन कोई भी प्राप्ति भूलती नहीं है। बाप से क्या क्या मिला, कितना मिला है, वैरायटी पसंद आती है ना, एक जैसा पसंद नहीं होता। तो आप अपने प्राप्तियों को देखो, ज्ञान के खजाने की प्राप्ति कितनी है, योग से शक्तियों की प्राप्ति कितनी है, दिव्य गुणों की प्राप्ति कितनी है, प्रैक्टिकल नशे में खुशी में रहने की प्राप्तियां कितनी है। बहुत लिस्ट है ना। पहले भी सुनाया था कि कभी कोई कभी कोई गुण की प्राप्ति को सामने रखते हुए संतुष्ट रहो, क्योंकि एक गुण भी अपनाया तो जैसे विकारों का आपस में बहुत गहरा संबंध है। अगर बाहर के रूप में इमर्ज रीति से क्रोध है, लेकिन आंतरिक चेक करो तो क्रोध के साथ लोभ अहंकार होता ही है।
ये सब आपस में साथी हैं। कोई इमर्ज रूप में होते हैं, कोई मर्ज रूप में होते हैं। तो गुण भी जो हैं उन्हों का भी आपस में संबंध है। इमर्ज एक गुण को रखो, लेकिन दूसरे गुण भी उनके साथ ही मर्ज रूप में होते हैं। बाबा ने कितनी गहरी बात को रियलाइज कराया, जैसे कोई अवगुण या विकार एक के पीछे दूसरे और छिपे हुए होते हैं, ऐसे अगर एक गुण भी धारण कर लो तो उसके पीछे अनेक सारे गुण छिपे हुए आ ही जाते हैं। तो रोज कोई न कोई प्राप्ति स्वरूप का अनुभव अवश्य करो। अगर प्राप्ति इमर्ज रूप में होगी तो प्राप्ति के आगे अप्राप्ति खत्म हो जाएंगी और संतुष्ट रहेंगे। वैसे भी देखो, दुनिया में मुख्य प्राप्ति सभी क्या चाहते हैं? हर एक चाहते हैं कि अपना नाम अच्छा हो, दूसरा मान और तीसरा शान। नाम, मान, शान, ये तीन प्राप्त करना चाहते हैं। बाबा पूछते आप भी क्या चाहते हो? आप भी तो यही चाहते हो ना, हद का नहीं बेहद का। तो दुनिया वाले तो हद के नाम के पीछे दौड़ते हैं और आपका नाम विश्व में जितना ऊंचा है उतना और किसी का है। बाबा कितना नशा दिला रहे हैं कि आपका जितना नाम विश्व में प्रख्यात होता है देव रूप में, उतना किसी का होता है क्या? तो आप अपने नाम को देखो। सबसे नाम की विशेषता ये है कि आपका नाम कौन जपता है? स्वयं भगवान आपका नाम जपता है। तो इससे बड़ा नाम क्या होगा? आपके नाम से अभी लास्ट जन्म में भी अनेक आत्माएं अपना शरीर निर्वाह चला रही हैं। आप ब्राह्मण हो ना, तो ब्राह्मणों के नाम से आज भी नामधारी ब्राह्मण कितना कमा रहे हैं। अभी तक नामधारी ब्राह्मण भी कितने ऊंच गाए जाते हैं। तो आपके नाम की कितनी महिमा है, इतना श्रेष्ठ आपका नाम हो गया है। इसलिए हद के नाम के पीछे नहीं जाओ। मेरा नाम तो कभी किसी में लेते ही नहीं है, मेरा नाम सदा पीछे ही रहता है। सेवा मैं करती हूँ, नाम दूसरे का हो जाता है। तो हद के नाम के पीछे नहीं जाओ। बाप के दिल में आपका नाम सदा ही श्रेष्ठ है। बाबा और नशा दिला रहे हैं कि हद के नाम के पीछे नहीं जाओ, आपका नाम तो स्वयं भगवान जपते हैं। जब बाप के दिल में नाम हो गया तो कोई सेवा में या कोई प्रोग्राम में या कोई भी बात में आपका नाम नहीं भी आए तो क्या हर्जा, बाप के पास तो है ना। जैसे भक्ति मार्ग में हनुमान का चित्र दिखाते हैं ना, तो उसके दिल में क्या था? राम था। और बाप के दिल में क्या है? बच्चे। वाह, बाबा क्या सीन इमर्ज करा रहे हैं कि जैसे हनुमान के दिल में राम थे, ऐसे बाप के दिल में बच्चे हैं। तो बच्चों में आप हो या नहीं? तो बाबा कहते हैं दिल में जो बच्चे दिखाई देते हैं उसमें आप हो ना, तो सभी का नाम है, दिखा है पक्का। कभी मिस हो गया हो तो आप सभी का नाम है, तो औरों के नाम के पीछे क्यों पड़ते हो? क्योंकि मेजोरिटी यही नाम मान शान गिराता भी है और यही नाम मान शान नशा भी चढ़ाता है। तो प्राप्तियों के रूप में देखो, अगर मानो कोई कारण से आपका नाम गुप्त है और आप समझते हो कि मेरा नाम होना चाहिए, यथार्थ है, फिर भी अगर किसी आत्मा से हिसाब किताब के कारण या उसके संस्कार के कारण आपका नाम नहीं होता है, आप राइट हो वो रॉन्ग है, फिर भी उनका नाम होता है, आपका नहीं, तो विजय माला में आपका नाम निश्चित है। बाबा कहते हैं अगर ऐसी सिचुएशन में भी आप निरसंकल्प रहते हैं तो समझो कि आपका नाम विजय माला में निश्चित है, इसलिए उसकी भी परवाह नहीं करो। उस रूप में माया ज़्यादा आती है, इसलिए अभी गलती से नाम मिस भी हो गया कोई हर्जा नहीं, लेकिन विजय माला में आपका नाम मिस नहीं हो सकता। पहले आपका नाम होगा। तो अपने नाम की महिमा याद रखो कि मेरा नाम बाप के दिल पर है, विजय माला में है, अंत तक मेरा नाम सेवा कर रहा है। अंडरलाइन, मेरा नाम बाप के दिल पर है, विजय माला में है, अंत तक मेरा नाम सेवा कर रहा है। और आपका मान कितना है? पहले बाबा ने नाम का नशा दिलाया कि आपका नाम कितना ऊंचा है, और अभी बाबा मान के लिए बता रहे हैं कि आपका मान भी कितना है। भगवान ने भी आपको अपने से भी आगे रखा। पहले बच्चे तो स्वयं बाप ने मान दे दिया, कितना आपका मान है उसका प्रूफ देखो कि आपके जड़ चित्रों का भी लास्ट जन्म तक कितना मान है। चाहे जाने नहीं जाने, लेकिन कोई भी देवी देवताओं का चित्र होगा तो कितने मान से उसको देखते हैं। सबसे श्रेष्ठ मान अब तक आपके चित्रों का भी है, ये प्रूफ है। जब आपके चित्र ही इतने माननीय पूजनीय है तो जिसका मान रखा जाता है उसको पूजनीय माना जाता है। हमेशा कहते हैं ना, यह मेरे पूजनीय है, पूज्य है। तो प्रैक्टिकल प्रूफ है कि आपके चित्रों का भी मान है, तो चैतन्य में है तब भी चित्रों का मान है। अगर चैतन्य में मान नहीं होता तो चित्रों को कैसे मिलता? बाप तो सदा कहते हैं पहले बच्चे, बच्चे डबल पूजे जाते हैं, बाप सिंगल। तो आपका मान बाप से ज़्यादा हुआ ना, इतना श्रेष्ठ मान मिल गया। तो जब भी कोई हद के मान की बात आए तो सोचो कि आत्माओं का मान क्या होगा जब परम आत्मा का मान मिल गया। अंडरलाइन कि जब भी कोई हद के मान की बात आए तो सोचो कि आत्माओं का मान क्या करेगा जब परम आत्मा का मान मिल गया। ऐसे नहीं सोचो कि हम इतना कुछ करते हैं फिर भी मान नहीं देते, पूछते ही नहीं हैं।
ये सोचना व्यर्थ है, क्योंकि जितना आप हद के मान के पीछे दौड़ लगाएंगे ना, तो ये हद की कोई भी चीज़ परछाई के समान है। परछाई के पीछे पड़ने से कभी परछाई मिलती है कि और आगे बढ़ती जाती है। तो ये हद का मान, हद का नाम, ये परछाई है। ये माया के धूप में दिखाई देती है, लेकिन ये है कुछ भी नहीं। तो नाम भी आपको मिल गया, मान भी आपको मिला हुआ है, और शान कितना है। बाबा ने दो बातों को क्लियर किया, नाम और मान। और अभी बाबा ऊंची शान की स्मृति दिला रहे हैं कि अपने एक एक शान को याद करो और किसने शान में बिठाया, बाप ने बिठाया। बाप के दिल तख्त नशीन है, सबसे बड़े ते बड़ी शान राज्य पद है ना। तो आपको तखत ताज मिल गया ना, जो परम आत्मा के तख्त नशीन है, इससे बड़ी शान क्या है। बाबा कहते हैं स्वयं परम आत्मा भगवान के दिल तख्त नशीन की शान मिल गई तो और क्या चाहिए। कभी-कभी निर्णय करने में एक छोटी सी गलती कर देते हो, जो रियल शान है, रूहानी शान है, वो कभी भी अभिमान की फीलिंग नहीं देगा। तो कभी-कभी क्या करते हो, होता अभिमान है, लेकिन समझते हो कि ये शान तो अपना रखना चाहिए, इतना शान तो रखना चाहिए ना, शान में रहना अच्छा होता है। बाबा कहते शान में रहना अच्छा होता है, लेकिन शान है या अभिमान है, उसको अच्छी तरह से चेक करो। कभी-कभी अभिमान को शान समझ लेते हैं और फिर निर्माण नहीं होते हैं। आप अपने शान को रियल समझते हो, लेकिन दूसरे समझते हैं कि ये अभिमान है, तो थोड़ा कुछ कह देंगे तो आपको अपमान लगेगा। अभिमान वाले को अपमान बहुत जल्दी फील होगा। थोड़ा भी किसी ने हंसी में भी कुछ कह दिया तो अपमान लगेगा। ये अभिमान की निशानी है। बाबा ने अभिमान की निशानी बताई कि थोड़ा सा भी कोई अपमान करेगा तो फीलिंग आएगी। सोचेंगे नहीं मैं तो ऐसा नहीं हूँ, ऐसे थोड़े ही कहना चाहिए। तो निर्णय ठीक करो। निर्णय करने में यह छोटी सी गलती करते हैं, उस समय निर्णय में कमी कर लेते हैं, यथार्थ के बजाय मिक्स होता है और आप उसको यथार्थ समझ लेते हो। तो कहने में आता है कि ये है तो बहुत अच्छे, लेकिन बोल चाल उठना बैठना जो है ना, वो अभिमान का लगता है। ये भी किसी ने कहा तो अपमान की फीलिंग आ जाएंगी। तो स्वमान और अभिमान के अंतर को भी चेक करो। स्वमान कितना बड़ा है, शान कितनी बड़ी है। उस बेहद के नाम, मान और शान को सदा इमर्ज रखो, मर्ज नहीं इमर्ज करो।
जैसे याद में कभी-कभी अलबेलापन आ जाता है तो कहते हैं हम है ही बाप के, याद क्या करें, लेकिन इमर्ज संकल्प से प्राप्ति का अनुभव होता है। अंडरलाइन, लेकिन इमर्ज संकल्प से प्राप्ति का अनुभव होता है। ऐसे ही हर धारणा में अलर्ट रहो, अलबेले नहीं बनो, क्योंकि समय समीप आ रहा है। और समय समीप क्या सूचना दे रहा है? समान बनो, संपन्न बनो। तो समय की चैलेंज को देखो और सर्व प्राप्तियों से संपन्न बनो। अच्छा, चारों ओर के सदा सर्व प्राप्ति संपन्न आत्माएं, सदा संतुष्ट, सदा प्रसन्न चित्त रहने वाली श्रेष्ठ आत्माएं, सदा स्वयं को श्रेष्ठ नाम, मान, शान के अधिकारी अनुभव करने वाली समीप आत्माएं, सदा सर्व को संतुष्टता के वाइब्रेशन की लाइट माइट देने वाले प्रसन्न चित्त आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। ऐसे सर्व प्राप्ति संपन्न बनाने वाले बाप दादा को भी हम सभी बच्चों की ओर से याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। आज का वरदान है, हर सेकंड स्वयं को भरपूर अनुभव कर सदा सेफ रहने वाले स्मृति सो समर्थ स्वरूप भव। हर सेकंड स्वयं को भरपूर अनुभव कर सदा सेफ रहने वाले स्मृति सो समर्थ स्वरूप भव। स्पष्टीकरण है, बाप दादा द्वारा संगम युग पर जो भी खजाने मिले हैं उनसे स्वयं को सदा भरपूर रखो। जितना भरपूर उतना हलचल नहीं। भरपूर चीज में दूसरी कोई चीज आ नहीं सकती। ऐसे नहीं कह सकते कि सहन शक्ति व शांति की शक्ति नहीं है, थोड़ा क्रोध या आवेश आ जाता है। कोई दुश्मन जबरदस्ती तब आता है जब अलबेलापन है या डबल लॉक नहीं है। याद और सेवा का डबल लॉक लगा दो, स्मृति स्वरूप रहो तो समर्थ बन सदा ही सेफ रहेंगे। बाबा ने सदा समर्थ और सेफ रहने की विधि बताई कि स्मृति स्वरूप बनो। बाप दादा द्वारा जो ज्ञान, गुण और शक्तियों के खजाने मिले हैं उसके स्मृति में रहेंगे तो सदा समर्थ स्थिति का अनुभव करेंगे और सेफ रहेंगे। आज का स्लोगन है, विश्व का नवनिर्माण करने के लिए अपनी स्थिति निर्माण चित बनाओ। विश्व का नवनिर्माण करने के लिए अपनी स्थिति निर्माण चित बनाओ। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।